जुस्तुजू जिसकी थी, उसको तो न पाया हमने, इस बहाने से मगर देख ली दुनिया हमने सीने में जलन, आँखों में तूफान सा क्यों है, इस शहर में हर शख्स परीशान सा क्यों है, सियाह रात नहीं लेती नाम धलने का, यही तो वक्त है सूरज तेरे निकलने का, जागता हूँ मैं एक अकेला, दुनिया सोती है, कितनी वैशत हिज्र की लंबी रात में होती है, शिक्वा कोई दर्या की रवानी से नहीं है, रिश्टा ही मेरी प्यास का पास्वानी से नहीं है, नाजरीन आदाब, मेरा नाम हिलाल फरीद है और मैं इस आनलाइन महफिल में आपका खेर मगदम करता हूँ, आज की ये महफिल अर्दू के मुम्तास शायर कुमर इखलाख महम्मद खाँ शहरियार की याद में सरसेयत फाउंडेशन लंडन के जेरे इतिमाम मुनाकित की जा रही है, महफिल का मकसद नाजरीन की तवज्जे शहरियार के फन और उनकी शख्सियत की तरफ ले जाना है ताके वो इस अनोखे शायर के फन को बेहतर समझ सकें और उससे ज्यादा मेहजूज हो सकें, आज की इस गुफटगू में मेरे साथ देहली से शामिल हैं डॉक्टर रखशंदा जलील और जद्दे से डॉक्टर मुहम्मद सईथखा साहिब। डॉक्टर रखशंदा जलील एक मारूफ मतर्जम नकाद और अदबी मौर्रिख हैं, ना सिर्फ उनके मजामीन अंग्रेजी के मौतबर अखबारों और जरीदों में छपते रहे हैं, बलके वो 25-30 किताबों की मसन्निफा भी हैं। जिन में शहरियार पर उनकी किताब शहरियार अलाइफ इन पोईटरी भी शामिल है। रखशंदा हिंदोस्तानी आवाज के नाम की एक अंजमन की रुह और रवा भी हैं, जिसके जरीए वो हिंदोस्तानी अदब और सखाफत को फरोग देने के लिए एक खोशा रहती है। हमारे दूसरे मेहमाल डॉक्टर महमद सईथ खाह यूं तो माहिर माशियात हैं, लेकिन वो फुर्दू शेर अदब के एक संजीदा और बाजव कारी भी हैं। साइद साथ ने अलीगड़ डेली युनिवरस्टी, जे एन यू यु युनिवरस्टी, जामिया युनिवरस्टी से तालीम हासिल की, फिर एम यू में मुधर्रिस रहें, और अब जिद्दा युनिवरस्टी में एकोनोमिक्स के प्रोफेसर हैं। और अपनी बेगम घजाला अजीज साहिबा के साथ मिलकर कई चेरिटिबल वीडियो भी चलाते हैं और उनको काफी इसमें ताववन लोगों का हासिल है तो आईए गुफटगो का आगास करते हैं और सबसे पहले क्योंके वो शेहरियार पर किताब लुक चुकी हैं इसलिए मैं रखशंदा साहब का से गुजारिश करता हूँ कि वो अपने ताफरात का इजार फरमाएं एक मिनट डॉक्ट हिलाल फरीद इस से पहले और माज़वत के साथ डॉक्ट रखशंदा से डॉक्ट हिलाल फरीद ने मेरा तारुफ फासतोफ से खासा जेनरस ली कराया और डॉक्टर रखशंदा का कराय जिसकी वो मुस्थाइब है लेकिन इनका तारुफ भी किसी को कराना चाहिए, डॉक्टर हिलाल फरीद का, डॉक्टर हिलाल फरीद, तो ये जिम्मधारी मैं लिए लेता हूँ खुश से, डॉक्टर हिलाल फरीद पेशे से और्थोपेडिक सरजन है, बहुत कौलिफाइड आत्मी है, ये कहा जाता है कि औ किते डिग्रियां हो सकती है, सब इनके पास है, लेकिन उर्दू अदब खुश शायर भी हैं, और उर्दू अदब पे और उसकी तारीख पे इनकी बहुत गहरी नजर है, तो ये मेरी राय इनके बारे में है, और शायरी में इनका अपना अलग एक अंदास है, और किसी भी, कि आम इन ट्रेंग से वो बहुत जादा मुतासर नहीं होते है, अब लोग कहने लगेंगे, मन तोरा हजीब गोयम, तू मुरा हजीब गोई, तो और हम चलते हैं रक्षंदा साहबा के तरफ, रक्षंदा आप बुरा नहीं मानेंगी, अगर मैं आपको रक्षंदा को हूँ? किताब का असली नाम है इस में कुछ डीटेल यो उनकी छाती जिन्दीगी से मितलिख हैं नी जलों जैसे कुछ लिए क्पड़ों को शौख था हुँ खास दिल्चस्पई नहीं थी इस किताब को लखते वख 59 कुछ चीज़ें जो जो जिनका असर उनकी शायरी पे होता है तवाजन मसलन जैसे वो कहते थे खाने में बैलन्स खाना पकाने में बैलन्स उतना ही इंपॉर्टन्ट है जैसे शायरी में यह चीज़ें कान में पढ़ती थी एक लंबे अर्से से सुनती थी मैं यह बातें कहीं वो एक नेरेटिव की शकर लेने लगी जब मैं ये किताब लेखना शुरू की लेकिन एक बात कहना चाहूंगी कि शेहरयार साब से जिनको मैं असर में शेहरयार मामू कहती थी उनसे एक इंटर जेनरेशनल दोस्ती थी यानि वो मेरे नाना के शागिर्थ थे आफ सरूर साब के बात कर रहень है थी चिर जनके वो स्टूदन्ट भी थे और फिर डिपार्टमेंट में भी सात रहा और बहुत बाड़ के रेटारिमंट की बहुत लंबे अर्से बात तक उनसे दोस्ती रही मेरी नानी को उम्मी कहते थे मेरे दुन मामू उनके दोस्त थे मेरी वालदा को अपनी बेहन समझते थे तो उस लिहाज से मैं उनको मामू कहती थी एक चीज और जो उनका ये कहना था मेरी कोई मेमरी नहीं ऐसी उनका ये कहना था कि बच्पने में जब मैं बहुत चोटी थी तो मुझे ABC लिखना उन्होंने सिखाई और उनका ये कहना था मैं कुछ भी कर लो उनके लिए वो काफी इसलिए है क्योंकि ये गुरू दक्षना है जो मुझे खर्ज है तो बहराल आप ने ABC सीखी और आप अंग्रेजी में लिख रही हैं अब अलिव बे पेते शुष्टी के उर्दू के उस्ताद होके उस वक्त तक वो एक इस्टेबलिश शायर थे मेरी पैदाइश के वक्त तक तो क्यों नहीं उन्होंने मुझे अलिव बे सिखाई काश मैं आज उर्दू में लिख रही होती यह जो किताब है इसकी यह शकल है शेहरयार लाइफ in poetry कहीं यह वो गुरू दक्षना को चुकाने की कोशिश है कहीं मेरी अपनी दिलचस्पी जो रही है मैंने तरखी पसंद तहरीक पे बहुत काम किया है और इसके उस थीसिस को लिखते वक्त भी शेहरयार साब का बहुत एक रोल था बहुत सी ऐसी चीज़ें जो चुकि मैंने उर्दू अदब को क्लास्रूम में तो पढ़ा नहीं है तो बहुत सी ऐसी चीज़ें जो वो एक सरल तरीके से मुझे बता सकते थे यह आम गुफतगू में या खाने की मेज पे बैठके चलते फिरते बहुत सी ऐसी च किताब है इस पे तो कि जो कम्यूनिकेशन एक तरह से कैजुवल्टी हो जाती है जदीद फिक्टिन में जदीद शायरी में तो इस पे जो उनके व्यूस थे तो यह सब बाते मेरे जहन में थी पिर मुझे लगता था कि वो खुद कहां लोकेटिद है क्या वो जो एक इंटर यहां पर उनका अपना ही रंग रहता है जो दोनों से उच्ण लेता है लेकिन अगया शकल में आपके बहुत अच्छा इस वह स्वाद माहूल बना दिया है और यहां पर मैं आपको रोगता हूं और मैं साहित साम अफजीद आपको लोंगा एक मिनिट में लेकिन हम जल्दी से उनकी जो किताबें हैं, जो उनके शयरी की किताबें इसके नाम से गुजर लेते हैं, इसम आजम उन्हों ने ये किताब पहली उनकी किताब की इसमे का दर बंध है 1987 में आई और यह बहुत मखबूल हुई और इसी पर हुने साहिद ते अकडमी आवार्ड मिला भी साहिद साहिद की तरफ चलते हैं साहिद यह बताईए कि आप उस बाद यूनिवर्स्टी में काफी अक्टिव थे और आपका लाहरे अदब से भी बड़ा गहरा पॉलिटिक से भी आप यूनिवर्स्टी में बड़े अशना थे और तो वो मैं आपके तासरां जानना चाहता हूं शहरियार के बारे में फिर हम वापिस आएंगे रख्शंदा साहिबा पर और गुप्तबू जाएंगी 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 लेकिए अलिगड़ में मैं वैसे तो शोबय उर्दू से वाबस्ता था लेकिन चूंके अदब से दिल्चस्पी होने के नाते उर्दू डिपार्मेंट में भी और हिंदी डिपार्टमेंट में भी तकरीबान हर एक के साथ उठना बैटना रहा मेरा और जैसा कि आपने कहा क पॉलिटिकली एक्टिव भी था मैं जैसे यूश्टी की एक्जेगेटिव काॉंसल का इलेक्टिड मेंबर रहा या अकैडमिक आटिविटीज भी थी लेकिन बैट अपार्ट शेरियार साब से मेरा जाती अच्छा खासा मैं यह तो नहीं कहूंगा कि मैं उनके बहुत ही कर पॉलिटिड मेंबर भी रहे और भी कोर्ट के भी शायद मेंबर रहे वो और यूनिवरसिटी में जो भी एलक्शन लड़ता है वो खास्तोर से और वैसे भी डिपार्टमेंट की अपनी सियासत होती है तो अगर एक शाहस के कुछ दस चाने वाले हैं तो दस ऐसे भी होते है जो उनकी बुराई करते नजर आएंगे लेकिन शेरियार साब के बारे में जो मैंने एक बात महसूस किये M.U. में वो ये थी उनकी या तो दोस्त थे या दोस्त नहीं थे मसला उनसे कोई तालुक नहीं था लेकिन शेरियार की बुराई करते हुए कम से का मुझे कोई नहीं उसक्त अगर साहित अकडमी का तो इनाम उनको मिली चुका था उसक्त मैं वहां बायसियत लेक्चर मेरा तकरूर हुआ तो लहरे बड़ा नाम थे शहरयार साब लेकिन मुझसे भी उसी तरह से शफ़कत से मिलते थे तो यह नहीं लगता था कि मुझे अपनी कुछ अपके कम होने का एसास हो जैसे बहुत ही बहुत शफ़कत के साथ यह आप कमफर्टेबल फील करते हैं तो बड़ी शखसियत कि उसमें आप वो नहीं होते हैं ओवर्शेडो तो यह बात आफ़ दो अभी मैं आऊंगा आपके पास मेरा तालुक जो शहर किर बाग खता इनका था जिसमें यह शहरियाद सभालीज साफ के घर में रहते हैं तैति सक्रबाग मेरे गठतीज फीचि और तमो खलीज़ और साथिए पर जाते थे तो उस दोस्ती के वज़े से मेरा आना जाना खलील साथ किया था और मैं वहां पर शरीयार साथ को देखता था जब शरीयार साथ बिल्कुल लड़के था और वहां पर महफले होती थी उस वाथ हमें कुछ इतनी सुद्बुत थी नहीं उन महफलों की आवाजे हो रहा होता था था उसमें लेकिन उससे हमें जादा हो नहीं रहता है फिर वहां से हम चले गए फिर मैंने जब शाहरी शुरू की फिर शैपर साथ से मेरी मुलाकात हुई और शैपर साथ ने मुझे इंट्रोड्यूस कराया कुछ लोगों से अध़ी मैं फिर शाहरीयार से को मैंने री डिसकबर कियाए उसमाने में हम लोग् everything ौछ उसमำने में शाहरीमोरी COP करना आसान काम नहीं होता था लगों के तो अब मैं कैसे इनको बताऊंगा कि मैं शेर कहता हूं तो बड़ी घबराइट हुई लेकिन फिर बताया और उन्होंने उसके बाद से मेरी इतनी होसला अवजाई कि यह सही तो जानते हैं हर वक्त मुझे वह करते थे अर्दू के डिपार्टमें और बहुत मुपत के साथ हर जगे और आफिर में तो उनसे ऐसी वह हुई थी कि वह मुझे कौन करते थे तकरीबान हर हफता जब मैं यहां आ गया था और लंबी लंबी लुपत बहुत रात में होती थी और सब चीजें बताते थे अपने ताज़ा फजलें सुनाते थे और तो यह हम लोगों का तालोग है उनसे ता यह भी नाजरीन जान जाएं किस तरीके से हम शैरियार से जुड़े में हैं अज़ा अब मेरे खाल में हम आते हैं उनकी शैरी की तरफ थोड़ा सा तो रक्षंदा कह रही थी थी वह सब्सक्राइब जदीद और तरफ्टी पसंद म इस तरीके से वो दोनों कुछ लोग यह कहते हैं कि वो दोनों कश्टियों में थे या नहीं थे रक्षंदा से ही मैं पूछूंगा कि वह क्या कहना चाहती है सब्सक्राइब जी मैं असल मैं यह बता रही थी कि इस किताब को लिखने की वज़े क्या थी तो मुझे लगता है कि विज़ी जो दिवज़ेस्पी तरकी पसंद तरीक में थी मैं देखना चाहिए कि जो उसका उरूज था जो उसका हाई नून था जब वो पीरिट खतम होता है यह तो नहीं कि वो खला में चली गई उसके बाद और कुछ ऐसी कोई उसका कोई असर नहीं रहा या उसमें से कुछ और कीज़ें कोई नहीं शाखे नहीं फूटी ऐसा भी नहीं था तो मैं समझने की कोशिश में थी कि खलील साब खुद मसलं खुद शुरू में हम कह सकते हैं कि क्लियरली तरकी पसंद तरीक के साथ थे लेकिन उसके बाद इतनी कह रहे है कि वो उससे हटके अलग हो ग करते हैं जरूरी नहीं कि वो उसी रस्ते पर चलते चले जाएं कुछ लोग यकीनन ऐसे हैं लेकिन कुछ लों का रस्ता और रस्तों से जाकी मिलता है ऐसा मुझे मेरा अंदाज है मैं यहां पर सहीद सहाब को भी लाना चाहरा है, सहीद सहाब आप क्या समझते हैं, कहां वो फिट होंगे शेरियार सहाब, यह जो डिविजन होता है, क्लासिकल और तरफ्पी पसंद और मौर्डन और पोस्ट मौर्डन और गएरा, मेरा ख्याल यह है कि जो भी मेरी महदूद नौलिज है, मेरा महदूद मुताला है अदब का और खासतों तरफ्पी शेरियार सहाब की शाहरी है, मुझे ऐसा लगता है कि उनके शेर्ट्स हों हैं, तरफ्पी पसंदी के भी शेर्ट मिल जाएंगे कहीं कहीं, और क्लासीकियत के कम है, मुझे यह हो सकता है, लोग इतिफाख ना करें इस बास से, इसलिए कि उनकी लफजियात तो बिलकुल ही अलग है, उनके अपने अस्तियारे हैं, और कुछ खास स्तियारे ऐसे हैं, जो शेर पढ़ते हैं इंदाजा होता है कि शेरियार का शेर है, लेकिन जो मौजू है तरक्य पसंद शायरी का, उनके अदिक्षन तो यकिनन शेरियार साब के पास नहीं है, लेकिन मौजू तकरीबन वो ही है, जहां पर अगर अपने वक्त की तकालीफ हैं और एक जनरेशन के महरूमी का और उसकी नाकामियों का ए साथ है, तो वहां कहीं न कहीं उम्मीद की बाते भी वो करते हैं, जो तरक्य पसंदों किया था, अब ये शेर जो मैंने पढ़ा था, जो शुरू के इंट्रोड़क्शन में के सिया रात नहीं लेती, ये तो वक्त है सूरज तेरे निकलने का, ये तो लगता तरक्य पसंद ये शेर बिल्कुल, एक एक इंटर्वियों मैंने तबील इंटर्वियों किया था हिंदू के लिए, ये शेर जो अभी हिलाल साब आपने पढ़ा इसी का हवाला देते वे शेर साब ने अपनी बात कहने की कोशिश की ती और ये वो वक्त था जो जब गुजरात राइट हु ये अज़ा दियाद हो, वो कुछ इस तरह से है, वो जो आसमा पे सितारा है, उसे अपनी आखों से देख लो, उसे अपने हाथों से तोड़ लो, उसे अपने होटों से चूम लो, कि उसी पे हमला है रात का, क्या बात? क्या अच्छी नदम और बहुत मौके से आपने पड़ी है, और ये मैं, आगे एक चीज में मझे एक ये जब ये इसकी तलाश कर रहा था, तो एक ये मजमून मिल गया वारिस करमानी साहब का, और उन्हों ने ये बड़ी दिल्चस्प बात, हर आदमी का अपना वो होता है दरिया, उन्होंने एक आद चीजें बड़े दिल्चस्प इसमें लिखी हैं, मैं आगर आप इजास्थ हो तो पढ़ दूँ, तो ये है कि शहरियार की शाहरी पर तनकीदी मजामीर पढ़ता हूं या खुद लिखने का इरादा करता हूं, तो खुरुबत और दोस्ती के बा इस मामले में वो अपने उस्ताद खलील रर्रह्मान आजमी, ये रक्षंदा कह रही थी, अपने उस्ताद खलील रर्रह्मान आजमी से दो قدم आगे बढ़ गए हैं, क्योंकि उन्होंने खलील की तरे तरक्की पसंद शाहरी को तलाग देकर जदीद शाहरी से अख्द सानी न की शाहरी पर कदीम या जदीद शाहरी की इस्तिला आयद नहीं होती, वो रिवायत के परवरदा खतन नहीं हैं, फरूकी साहब की साहब नजरी और शेर फहमी तसलीम, लेकिन वो भी इस सलसले में अजराह मतानत शाहरीयार के यहां रिवायत को जुटलाने की हमत न कर सके, उसके बाद उनोंने एक वो कोट किया है. तो ये भी एक पहलू, हम देखिये रहे हैं कि शहरियार की शहरी के बाद, के ऊपर ये हम सब की राय बन रही है और पहले भी रही है कि उनको भी जैसे कि आम अच्छी शहरी के साथ होता है, कि उसे आप किसी खाँचे में फिट नहीं कर सकते. लेकिन इस बात को भी तसलीम करना चाहिए है कि क्लासिकल रिगर से वो नावाकिफ नहीं थे. जिस खुझम की तालीम उनकी रही थी, उर्दू डपार्टमेंट जो उस वक्त का एक बहुत, मतलब आप कह सकते हैं, उर्दू का सतून था उस वक्त रहा है एक लंबे अर्से से. तो वहां जो उनकी तालीम रही थी, तो क्लासिकल रिगर से वो वाकिफ होते वे, रचे बसे वे थे उस रिगर में, और फिर शायद उन्होंने अपना एक रस्ता एक्तिया किया. जिसमें शायरी नहीं लेकर नदबी बाते होती थी, वह हम लोग किस्तखार आलम साथ के हैं, तकरीबन हर अफ़ते मिलते थे, ताश के वह बहुत शौकीन थे, हम लोग कहते थे. और एक बात थी शहरियार साहब में, शहरियार साहब को मौके के लतीफे और मौके के शेयर बढ़ादा, बहुत ही बिल्कुल वह बरजस्ता कहते थे, और और लोगों के शेयर, और लोगों के शेयर, और लोगों के शेयर, और लोगों के शेयर, और और लोगों के शेयर, और सब्सक्राइब करेंगे वो बहुत ही कम ऐसा होता था और वो जो पुझे का साथ बैठाके होती थी नहीं है उसमें बोगे पना लटीफे और वो बहुत ही रियरली वह जिए करील साथ से बेंतिया मतासिरते हैं और उनके कर देते कभी ता लेकिन ज्यादाता यहां एक बात मैं अर्ज करता हूँ हिलाल साथ, कि मेरा अपना जाती तोर पर यह मानना है, हलांके मैं नाकाद हूँ ना शायर हूँ, कि कोई भी शायर शायर बड़ा शायर ना बन पाए जितने शायर यार थे, अगर उसने क्लासी की शायरी ढंग से पड़ी नहीं है, तो उन हूखे से उनको सनाते थे, विटी बहुत थे, और बागो बाहर शक्सिया जिसको कहा जाता है वो थे, और एक चीज और जो जैसे तरकी पसंद शायरी का जो एक खास वो है, कि जहां वो जो एक्स्प्लाइट सेक्शन है, उसकी तरजवानी करते हैं उसके दुपों की, वहीं कहीं न कहीं होसले की भी बात होती है, तो शेरियार के हां भी बावजूद इसके, कि सारे जो एक असरी हिजान है, और इनसान बड़ा एलियनेटेट फील कर रहा है, बड़ा डेप्राइट मैसूस कर रहा है, तो वहां होसले की बात भी पूरी करते हैं, ताकि उनी मुश्कि यानि और एक बात और, खास्तोर से इसी जगा मनासिब रहेगी, कि शेरियार जब भी इसका जिकर कर रहा है, तो वह ऐसी जगों पर वर्ड हम यूज़ करते हैं, यानि वह अपने जात की बात नहीं कर रहा है, बलके पूरी जनरेशन पर या पूरी वो जैसे, for example, मैं उनका एक शेर कोट करूँ, सहीद, ये शेर कोट किये, उसके बाद हमें रोकना पड़ेगा, हमारे 30 मिनिट हो रहे हैं, मैं सारे अपने उससे करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ, जितने लोग इसमें शामिल है, कि वो दूसरी मीटिंग तस मिनिट में शुरू होने वाली है, जा चुका है, उसमें दुबारा शामिल हो जाएं, और हम वहां से उसको फिर टेक अप करेंगे, शेर कोने सहीद, जी, शेर यार का जैसे एक शेर है, कि आँखों को सबकी नींद भी दी, खौब भी दिये, हमको शुमार करती रही दुश्मनों मेरा, तो हमकी जगा मुझ भ यह उनकी शेहरी शायरी है, वो एक शेहरी सेंसिबिलिटी का जिकर कर रहे हैं, जो अपने गाहों देहात का सब्सक्राइब से कट ओफ हैं, तो जो अबन एलियनेशन है, जो हमने कम से कम दो डेकेड्स पहले अंग्रेजी में देखा है, दो या तीन डेकेड्स पहले टीएस या वो एंग्री यंग मैन का जो तसवर था, उसमें देखा, वो हमें शेहरी यार की शायरी में सेविंटी एटी तक नजर आ रहा है, एक ऐसा शख्स जो बिल्कुल एक शेहरी क्रीचर है, और कहीं उसमें एक एंग्स्ट है, एक एलियनेशन की पीलिंग है, और कहीं शायद ये वज़े भी है कहां से वो उटके आया था, वहां से अब उसका तालूफ कट गया है та ओर आब वो एक शेहर में रह रह रहा है. तो जिए शेहरी जिंदगी के जो मसलें हैं मिलती एक बर बेशेक मिलती है कि जब हम आएंगे, तो जब जरा उनके इस्तियारों की भी बात क करेंगे जैसे सहीद साहब ने कहा और आपने भी कहा रख्षंदा कि उनके अपने इस्तियारे थे कुछ तो उसका हम उसके उपर डिस्कस करेंगे